Hello friends, welcome to my YouTube channel Baby Health Guide. This is Bhavya here. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी दो साल के बच्चों की डाइट चार्ट। अगर आपका नवजात शिशु भी दो साल का हो गया है तो आपको उसके खाने में क्या-क्या चेंजेस करने चाहिए और बच्चों को क्या-क्या चीज़ें उस टाइम पर पसंद होती है। तो आज मैं आपको ऐसी ही कुछ चीज़ें बताने जा रही हूँ। So have a look on my video. नवजात अवस्था बच्चे के जीवन का पहला वर्ष बच्चे की वृद्धि और विकास के लिए शारीरिक और भावनात्मक रूप से वृद्धि का मुख्य समय है। जो डाइट प्लान खाना शिशु इस समय लेता है वो बच्चे के शरीर के वजन, स्वास्थ्य और समग्र वृद्धि पर दीर्घकालिक प्रभाव पड़ता है। शिशु अनाज बच्चे को ठोस शुरू करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है। शिशु अनाज बच्चे को ठोस शुरू करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है। मैश किए हुए खाद्य पदार्थ जैसे मैश किए हुए टमाटर या चावल की तरह भोजन में बच्चे की रुचि बढ़ा सकते हैं। मांस या उबला हुआ चिकन बच्चे को दिया जा सकता है। कुछ भी स्वस्थ बच्चे का पहला भोजन होना चाहिए। बच्चों के लिए Food Chart ठोस का परिचय कराते समय गंदगी के लिए तैयार रहिए जो आपका बच्चा खाते समय करने वाला है। आपका बच्चा पहली बार में खाना शुरू नहीं करेगा तो आपको शांत और धैर्य रखने की आवश्यकता है। आप बच्चे को पहले कुछ और थूकने देना चाहिए जब तक कि वह ठोस से वाकिफ नहीं हो जाता। बच्चे को खाते समय आराम से बिठाना चाहिए। शिशुओं के लिए आहार समय के साथ आप चबाने वाले खाद्य पदार्थ भी अपने बच्चे से परिचित करवा सकते हैं। सब्जियां, फल, चिकन, मांस आदि बच्चों को खिलाया जा सकता है। एक बार वे नौ महीने या लगभग उम्र तक पहुंचते हैं। बेशक यह सबसे अच्छा है अगर बच्चे को उनके मुख्य पोषक तत्व स्रोत के रूप में एक साल तक मां का दूध दिया जाए। गाय के दूध का एक छोटा सा हिस्सा आठ महीने की उम्र में पेश किया जा सकता है क्योंकि बच्चे को प्रोटीन और अन्य पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, जिसका सबसे अच्छा लाभ गाय के दूध के साथ उठाया जा सकता है। याद रखें, अपने बच्चे को कुछ खाद्य पदार्थों से एलर्जी हो सकती है या अधिक पोषक तत्वों की खुराक की आवश्यकता होगी। आपको विकास के प्रारंभिक दौर में अपने बच्चे को खिलाते समय आदर्श रूप से एक डॉक्टर से खाद्य और पोषक तत्वों के बारे में परामर्श करना चाहिए। शिशु का आहार बच्चों को जीवन के पहले छह महीनों के लिए सिर्फ स्तनपान कराया जा सकता है। यह माँ और बच्चे दोनों के लिए सबसे अच्छा है। माँ के दूध में शिशुओं के लिए सबसे अधिक पोषक तत्व मिश्रित होते हैं। यह एंटीबॉडी, एंजाइमों और ज्वलन विरोधी कारकों और फैटी एसिड से भरा होता है। बच्चों का डाइट चार्ट ये सभी बच्चे के मस्तिष्क के सर्वश्रेष्ठ विकास को बढ़ावा देते हैं।
यह कई पेट और श्वसन संक्रमण से लड़ने के लिए शिशुओं को मदद करता है। यदि मां का दूध अपरिहार्य कारण से संभव नहीं है तो शिशु फॉर्मूला दूध की शुरुआत की जा सकती है। तो आज की इस baby health guide video में हमने जाना कि आप अपने दो साल तक के नवजात शिशु को क्या-क्या खिला सकते हैं। So this much is for today and I will be back with more baby health guide video on my channel. उसके लिए आप हमारे channel baby health guide को आज ही subscribe कीजिए। Till then, take care of your newborn baby. Thank you.